Hello friends, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे एक्सेल के अंदर dec2bin function का इस्तेमाल। बेसिकली ये जो फंक्शन है एक्सेल के अंदर dec2bin, ये दिए गए डेसिमल नंबर का बाइनरी इक्विवेलेंट रिटर्न करता है। मैंने यहाँ पे कुछ नंबर्स लिख के रखे हैं। मैं चाहता हूँ कि इस कॉलम में यहाँ पे इन नंबर्स का बाइनरी इक्विवेलेंट आ जाए। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ equals dec2bin bracket open, number की जगह पे मैं यहाँ पे A3 cell का एड्रेस पास कर देता हूँ, ब्रैकेट बंद, इंटर। अभी बाकी सेल्स को मैं सेलेक्ट करके कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करता हूं। देखो यहाँ आपके सामने जो है बाइनरी इक्विवेलेंट आ चुके हैं। लेकिन अभी आप समझो, यहाँ पे जो नंबर सिंगल डिजिटेड फॉर्म में आ सकता है वो सिंगल डिजिटेड फॉर्म में है, जो दो डिजिट में आ सकता है वो दो डिजिट में है, एंड सो ऑन। ठीक है, यहाँ पे मैंने यहाँ पे जो सिंटैक्स यूज किया, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मैंने जो सेकंड पैरामीटर है मैंने उसको यूज नहीं किया है, नंबर ऑफ प्लेसेस। लेकिन आप अगर चाहते हो कि ऐसा है कि A3 तो मैंने दे दिया, कॉमा मुझे जो रिजल्ट चाहिए वो 5 डिजिट के फॉर्म में चाहिए, ऐसा आप दे देते हो, ब्रैकेट बंद, इंटर। अभी देखो आपके सामने जो भी रिजल्ट आएंगे वो 5 डिजिटेड फॉर्म में ही आएंगे। तो अब सवाल उठता है कि कितने डिजिट तक आप जा सकते हो। देखो आप 10 डिजिट तक जा सकते हो। मैंने अभी इसको एडिट करके कॉमा के बाद मैंने 10 दे दिया, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होगे। अभी ये 10 डिजिटेड फॉर्म में बाइनरी इक्विवेलेंट को दिखा रहा है। ठीक है, लेकिन अगर आप सोचते हो कि मोर देन 10 डिजिट्स में मैं देखूं तो ये पॉसिबल नहीं है फिलहाल। इस फंक्शन का कहना है कि या अगर आप नंबर ऑफ प्लेसेस मतलब कि सेकंड पैरामीटर अगर आप यूज करते हो तो आप उसके वैल्यू को अप टू 10 डिजिट्स तक ही रखो। जैसा कि फिर से मैं आप लोगों को करके दिखा देता हूं। देखो 10 डिजिट्स तक में इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जैसे ही आप 10 से ज्यादा देखना चाहोगे तो ये हैज नम एरर मैसेज देगा। ये हो गई एक बात। अब आप ध्यान दो, यहाँ पे जो वैल्यू है, यहाँ पे मैंने बहुत छोटा सा वैल्यू रखा है 0 to 9, लेकिन अगर आप चाहते हो कि कुछ लार्ज वैल्यू को आपका जो बाइनरी इक्विवेलेंट है वो आपको देखना है, तो आप -512 से लेकर के +511 तक ही वैल्यू के बाइनरी इक्विवेलेंट को देख सकते हो। इनपुट रेंज क्या है, -112 to 511। आप इससे, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ -511, देखो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ 510, लेकिन अगर आप इस रेंज से ऊपर या नीचे जाते हो, जैसे सपोज कि मैं चाहता हूं -513 का जो बाइनरी इक्विवेलेंट है वो मुझे पता चले, तो देखो हैशटैग नम ये देगा।
एरर मैसेज इसने दे दिया। उसी ढंग से अगर आप चाहते हो कि मोर देन 511 का आप देखो, सपोज 512 प्लस में, तो उस केस में भी ये हैज नम एरर मैसेज देगा। मतलब ये है कहने का कि dec2bin function को इस्तेमाल करते हैं अगर आप, तो आपको कुछ चीज़ें जाननी है। dec2bin function में दो पैरामीटर इस्तेमाल होता है मैक्सिमम। पहला पैरामीटर नंबर है, दूसरा पैरामीटर जो कि ऑप्शनल है वो है प्लेसेस का पैरामीटर। आप उसको दे भी सकते हो और नहीं भी दे सकते हो। दूसरी चीज़, आप अगर प्लेसेस देते हो तो अप टू 10 डिजिट्स ही आप दे सकते हो, मोर देन 10 डिजिट्स देने पे ये एरर मैसेज देगा। सिमिलरली यहाँ पे जो आप नंबर देते हो वो नंबर -512 से +511 तक ही होना चाहिए। आप चाहो अगर तो देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ इक्वल dec2bin, directly आप यहाँ पे कोई नंबर ऐसे दे सकते हो, उसका बाइनरी इक्विवेलेंट आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं एक और नंबर देता हूँ अप टू प्लेसेस के साथ। मान लिया मैं देता हूँ 500, मुझे 10 डिजिट्स तक चाहिए, तो देखो ये ऐसा आ रहा है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को इस वीडियो से इस फंक्शन का एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। अब आप लोग भी एक्सेल के अंदर इस फंक्शन को बखूबी यूज कर सकोगे। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। जिन लोगों ने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल के सपोर्ट के लिए प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन को हिट कर दें, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thanks a lot.